हिमाचल प्रदेश हिमफेट के नवन्युक्त अध्यक्ष गनेशदत ने अपना पदभार संभाल लिया है काराले पहुचने पर भाजबा कारे करताओं और हिमफेट अधिकारियों वकरमचारियों ने गनेशदत का गरमजोशी से स्वागत किया गनेशदत ने इस मौके पर कहा कि सरकार ने उन्हें जो जिम्मेवारी सौंपी है उसको वो निष्ठा वो इमानदारी से निभानी की कोशिश करेंगे प्रदेश सरकार द्वारा निगमों और पोडों के पदों पर ताजबोशी की जा रही है सरकार ने हिमाचल प्रदेश हिमफैड के अध्यक्ष पद पर गनेशदत को निउक्ती दी है शनिवार को नवनिउक्त अध्यक्ष गनेशदत ने अपना पदभार संभाला इस मौके पर काराले पहुँचने पर भाजपा कारे करताओं और हिमफैड के अधिकारियों वो करमचारियों ने गनेश दत का स्वागत किया गनेश दत ने कहा कि सरकार द्वारा चलाई योशनाओं को आमादमी तक पहुँचाने के लिए काम करेंगे हिमाचल प्रदेश में किसानों और बागवानों की समस्याओं को प्रमुकता से सरकार के समक्ष रखकर उन समस्याओं को सुलजाया जाएगा गनेश दत ने कहा कि वो हिमफैड को देश भर में पहचाम दिलाने के लिए हर संभव प्रियास करेंगे इस मौकर पर गनेश तत ने मुख्यमंत्री जैराम ठाकुर और भाजबा संगठन का इसे जिम्मेदारी सौंपने के लिए अब हर विक्त किया अपनी पार्टी के संगठन ने और प्रदेश की सरकार और प्रदेश के पांदी मुख्यमत्री श्री जैराम ठाकुर जी ने मुझे ये दायत तो सौपा है मैं संगठन का परदेश की सरकार का और समस्त जो हमारे सुपचन तक हैं उनका बहुत धन्यवाद करना चाहता हूँ कि उन्होंने मुझे एक जुम्मेवारी दी है मैं उस जुम्मेवारी को बखुबी निवाने का प्रियास करूँगा और संगठन और सरकार की अपेक्षाओं के अनरूप खड़ा उतरने का प्रियास करूँगा यद्देपी ये जो लाइन है मेरे लिए थोड़ी सी नई है लेकिन उसके बावजूद भी जो जो भी यहां की वर्किंग होगी जो जो भी यहां का कारेक शेत्र होगा उसको ठीक परकार से निवाते हुए आगे बढ़ेंगे और मुर्जे पूर्ण विश्वास है कि जिस तरह से इस संगठन का एक बहुत बड़ा बिस्तरित रूप है और सारे प्रदेश में इनकी साखाएं हें फेड़ की और इसको प्रदेश तरह ही नहीं हम कोशिश करेंगे कि इसको राष्टी इस तरह तक ले जाएंगे और जो किसान और बागवान है आम उबुक्ताओं की जो समस्या हैं उनको हल करने के लिए निश्ची तोर से प्रियास करूँगा क्योंकि हिमाचल प्रदेश बागवानी एक संपन प्रदेश है और बागवानों के हितों की चिंता, किसानों के हिंतों की चिंता और जो कस्टमर के हिंतों की चिंता करके इस संगठन को, हिमफेड को बुलंदियों पर ले जा करके एक अच्छे संगठन के रूप में हिमाचल परदेश में इसका इस्थान बने